वीडियो सुरू करने से पहले अगर आपने मैं चैनल को सस्क्राइब ना किया हो तो सस्क्राइब कर लीजिए साथ में इस बिल आइकन को भी प्रेस कर दिये जिसे कि हमाई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको में जाए वेल्कम टू टेकाइड सेवन के फ्रेंज आप समी ने पूछा था कि प्लाश्टर का एस्टीमेसिन कैसे बना जाता है तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि प्लाश्टर में कितना सैंट कितना सीमेंट लगे गा यह कैसे कल्कुलेट करें तो यह वीडियो अन तक देखिएगा जिससे कि आप पूरे प्रॉसेस को अच्छी तरह समझ जाएं सबसे पहले हमको एजिम करना मोल्टार रेश्यो वन इस्टो सिक्स वन पार्ट हमारा सीमेंट है और सिक्स पार्ट हमारा सैंड है जो रहेगी जो होंदर के लिए जो होती है रूम दर की इंदर वाल्स 15 mm जो होती है वह रूफ सर्फेस के लिए नाइन इंच और फूर इंच ब्रिक वाल के लिए और 20 mm जो होती है उसमें डबल लेयर लगती है प्लास्टर की जो की इस्टीर वाल्स यानि की बाहर की वाल्स के उपर यूज होता है इसके बाद हम जो कॉंस्टेंट लेंगे वो देंसिटी आफ सीमेंट है वो है 1440 किलोग्राम पर मीटर क्यूब इसके उपर हम प्लास्टर का इस्टीमेशन करेंगे वन बाई वन मीटर बाई वन मीटर का प्लास्टर भी लगेगा और 12 mm की इसकी थिकनस रहेगी तो चलिए आगे बढ़ते हैं व्रेंट सबसे पहले निकालेंगे वालूम आप मोल्टार तो यह हो जाएगा वन इंटू वन इंटू पॉइंट जीरो वन टू जो की थिकनस आती है 12 mm एकोल टू हो जाएगा पॉइंट 012 मीटर के तो यह अगर निकालेंगा तो आजागा 0.012 मीटर क्यूब यह जो आपको बता दूँ ड्राइव वालूम फॉर मोल्टार सीमेंट प्लस सेंड मतलब मोल्टार जो सीमेंट रोसेंट का होता है उस उक्वर्ट होता है 30-35 परसंट मोर्दन वेड़ वालूम मतलब 30-35 वह वेड़ वालूम से ज्यादा रहता है इसलिए 1.30 उससे मुल्टिप्ला मिली आता है तो यह confusion आपको न रहे तो ड्राइव वालूम के लिए हम 1.30 से मुल्टिप्लाइ करेंगे वेड़ वालूम को उसके बाद आ जाएगा हमारा 0.0156 उसके बाद हम find करेंगा quantity of cement इसके लिए जो मोटार रेशियो है उसको प्लस कर लेंगे 7 हो जाएगा तो इसमें 1 part cement है तो 1 by 7 into dry volume into density of cement 1440 तो यह हमारा आगया 3.21 kg तो इसको बैक्स में कर निकालेंगे तो डिवाइड कर देंगे 50 से यह आ जाएगा 1 bag इसके बाद हम निकालेंगे sand तो quantity of sand के लिए हम 6 by 7 कर देंगे 6 part sand है multiply कर देंगे हमारा जो dry volume है उसससे तो यह आ जाएगा 0.0133 मीटर क्यूब तो इसको क्यूबिट फीट में convert करने के लिए इसको multiply करा देंगा 35.3147 के तो यह आ जाएगा हमारा 0.47 फीट क्यूब तो फ्रेंट्स फाइनली जो हमारा answer आया है 1 meter into 1 meter wall plaster के लिए जो की 12 mm thickness है वो quantity of cement in plaster 3.21 kg और quantity of sand in plaster 0.47 फीट क्यूब तो इसी तरह हम इसको easily find कर सकते हैं अगर one page calculation के हम बात करें तो हम इस तरह से इसको कर सकते हैं खाली चार step आप देख सकते हैं आप इसका screenshot ले लिए हमेशा आपको याद रहेगा तो friends ये तो मैंने आपको बताया 1 meter by 1 meter wall के लिए आप किसी भी wall के लिए आप निकाल सकते हैं खाली इसकी values वहां पर put करना और ऐसे ही process पूरा चलता रहेगा friends ये process है आपको one page calculation इसका आप कर सकते हैं सिर्फ 4 step है जो मैंने आपको process बताया ये आपको गहराई से समझाने के लिए बताया है आप simply 4 step में इस process को पूरा कर सकते हैं friends अकर आपको वीडियो पसंद आया हो तो like करना मत भूलिए share करना मत भूलिए और subscribe परना तो बिलकुल मत भूलिए so thank you so much for watching